Classification of business activities. तो बिजनेस क्या है, economic activity, non economic activity क्या होता है, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो जो है बना रखा है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको देख लें। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि क्लासिफिकेशन ऑफ Business Activities की। तो देखिए, अगर आप अपने चारों तरफ देखें तो आप देखेंगे कि अलग-अलग एक्टिविटीज़ जो है परफॉर्म करके लोग मनी अर्न करते हैं, यानी कि different type of business perform करते हैं। बिजनेस क्या हो गया, यानी कि ऐसा कोई काम जहाँ पर आप जो है प्रोडक्शन कर रहे हो, प्रोसेसिंग कर रहे हो, एक्सचेंज कर रहे हो गुड्स और सर्विसेज को, हम उसको बिजनेस कहते हैं। क्लियर? तो आप देखते होंगे कि कुछ लोग हैं जो रॉ मटेरियल प्रोड्यूस करते हैं, कुछ लोग हैं जो रॉ मटेरियल को एक्सट्रैक्ट करते हैं। जैसे अब आयरन है या स्टील है तो वो आयरन कोर से बनता है, तो आयरन ओर कहाँ से आता है, वो एक्सट्रैक्ट करके अर्थ से एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो कुछ लोग हैं जो आयरन ओर को एक्सट्रैक्ट करते हैं, कुछ लोग हैं जो आयरन ओर से स्टील को प्रोसेस करते हैं, कुछ लोग हैं जो स्टील का डिफरेंट डिफरेंट यूज़ करके जो है प्रोडक्ट बनाकर कस्टमर को सेल करते हैं। यानी कि different different type of business को परफॉर्म किया जा रहा है जिसके थ्रू मनी अर्न होता है। तो ये जो डिफरेंट टाइप ऑफ बिजनेस हैं, जो डिफरेंट टाइप ऑफ एक्टिविटीज़ हैं, उसको हम जो है ब्रॉडली दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। तो डिफरेंट Business Activities में भी क्लासीफाइड इनटू टू ब्रॉड कैटेगरीज। पहला क्या है, Industry. Industry यानी कि ऐसे business organisation, group of such business organisation that are involved in production और processing of goods and material, यानी कि वो वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन या फिर वो Business Activities जहां पर किसी प्रोडक्ट को प्रोड्यूस किया जाता है या फिर उसको प्रोसेस किया जाता है। ठीक है, किसी गुड्स को, किसी मटेरियल को प्रोड्यूस किया जा रहा है फिर उसको प्रोसेस किया जा रहा है, तो वो Industry के कैटेगरी में आएंगे। अब सपोज कि कोई एक्स वाई जेड कंपनी है, वो कंपनी गेहूं का यूज़ करके बिस्किट प्रोड्यूस कर रही है, तो वो Industry कहलाएगी। कोई कंपनी है जो कि कपड़े बना रही है कॉटन से, जो है कपड़े टेक्सटाइल प्रोड्यूस कर रही है कॉटन का यूज़ करके, तो वो Industry है। यानी कि वो क्या कर रही है, कोई ना कोई कोई चीज़, कोई ना कोई चीज़ प्रोड्यूस कर रही है या फिर प्रोसेस कर रही है। आयरन ओर से जो है आप आयरन बना रहे हो, स्टील बना रहे हो, सीमेंट बना रहे हो डिफरेंट रॉ मटेरियल का यूज़ करके, तो ये चीज़ क्या कहलाएगी, ये Industry कहलाती है। तो ऐसे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस जो प्रोडक्शन या फिर processing of goods and material में इन्वॉल्व होते हैं उनको हम Industry कहते हैं। वहीं पे जो दूसरा है that is commerce. Commerce यानी कि जो भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस किए गए हैं Industry द्वारा, जो Industry है जो भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस करती हैं, जो भी प्रोडक्ट प्रोसेस करती हैं, उसको एक्सचेंज करना, गुड्स और सर्विस को एक्सचेंज करना किसके साथ, कस्टमर्स के साथ। फाइनल कस्टमर्स जो हैं, हमारे फाइनल कंज्यूमर जो हैं, उनके साथ गुड्स को एक्सचेंज करना, उनको सर्विस प्रोवाइड करना ही Commerce कहलाता है। तो it include all those activities that facilitate the exchange of goods and services. जैसे होलसेलर हो गए, रिटेलर हो गए, आप आपस में आसपास देखते होंगे तो रिटेल शॉप्स खुले होते हैं। तो आप क्या करते हो, आपको कोई प्रोडक्ट चाहिए, सपोज करिए चिप्स का पैकेट चाहिए, बिस्किट चाहिए, कोल्ड ड्रिंक चाहिए, तो आप रिटेल शॉप पे जाते हो, वहाँ पे उसको पैसे देते हो और आप उसे परचेज कर लेते हो। लेकिन क्या वो रिटेलर ने उस प्रोडक्ट को बनाया था? नहीं, वो सिर्फ एक्सचेंज में हेल्प कर रहा है आपको, यानी कि वो Commerce की एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है। चिप्स को बनाने वाला कोई और कंपनी है, कोका कोला, पेप्सी, ये लोग जो है कोल्ड ड्रिंक बना रहे हैं, ब्रिटानिया ये जो बिस्किट बना रही है, तो ब्रिटानिया क्या होगी, वो Industry हो गई, वो प्रोडक्ट बिस्किट उन्होंने बनाया, प्रोड्यूस किया, प्रोसेस किया। लेकिन जो रिटेलर हो गए, जो होलसेलर हो गए, वो सिर्फ एक्सचेंज का काम कर रहे हैं, वो Industry से परचेज करते हैं और कस्टमर तक पहुंचा देते हैं, कस्टमर से पैसा लेते हैं, कस्टमर को बिस्किट प्रोवाइड कर दिया। तो that is Commerce activity. तो वो सभी लोग जो एक्सचेंज करते हैं गुड्स और सर्विसेज को, वो Commerce एक्टिविटी हो गई। और वो Business Activities, वो ऑर्गेनाइजेशन जो प्रोड्यूस करते हैं कोई चीज़, कोई चीज़ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बना रहे हैं, कोई प्रोसेसिंग कर रहे हैं गुड्स या फिर मटेरियल का, तो उसको हम Industry कहते हैं। क्लियर? तो Industry को फर्दर जो है डिफरेंट कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है, उसी तरीके से Commerce में डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो है इंक्लूड की गई हैं। तो सबसे पहले हम Industry देखेंगे। तो Industry क्या हो गया, refers to economic activities which are connected with conversion of resources into useful goods. जैसे कि आयरन ओर हमने अर्थ से एक्सट्रैक्ट किया और उस आयरन ओर से हमने जो है आयरन मेटल बनाया या फिर हमने स्टील बनाया, स्टील का फर्दर जो है यूज़ करके हमने different different type of utensils बनाई या फिर कोई और प्रोडक्ट बनाया हमने, तो वो क्या कहलाएंगे, वो Industry कहलाएंगे। Include activities relating to producing और processing of goods as well as breeding and raising of animals. तो यहाँ पे जो है Industry में अगर आप जो है एनिमल को ब्रीड कर रहे हो, एनिमल को रेज कर रहे हो, कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है, प्लांट्स हैं, उनको जो है आप पौधे उगा रहे हो, तो वो भी Industry में आ जाता है। क्लियर? जैसे कि कॉटन का हमने एग्जांपल लिया था कि कॉटन टेक्सटाइल Industry में क्या होता है कि वहाँ पे मैन्युफैक्चर किया जाता है टेक्सटाइल यूजिंग कॉटन। कॉटन का यूज़ करके हम टेक्सटाइल को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, कपड़े बना रहे हैं, तो ये क्या है, बना रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, प्रोसेस कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये Industry हो गया। इसी तरीके से जो हमने आयरन ओर का एग्जांपल लिया कि हम अर्थ से आयरन ओर को एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर हम जो है मेटल आयरन बना रहे हैं, मेटल बना रहे हैं, स्टील बना रहे हैं, तो डिफरेंट टाइप का प्रोडक्ट हम जो है वहाँ पे प्रोड्यूस कर रहे हैं। क्लियर? तो आयरन ओर में क्या होता है कि हम जो है माइनिंग के ज़रिए जो मटेरियल होता है, जो आयरन ओर होता है, उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं अर्थ से, फिर उसके ज़रिए जो है फिर क्या करते हैं, आयरन ओर के ज़रिए हम मेटल आयरन प्रोड्यूस करते हैं। इसी तरीके से कोल हो गया, गोल्ड हो गया, ये सब क्या है, ये अर्थ से एक्सट्रैक्ट करके आते हैं, माइनिंग के ज़रिए आते हैं। और वहीं पे कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जहां पर हम रॉ मटेरियल का यूज़ करके उनको जो है फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करते हैं। जैसे बिस्किट बनाना है तो गेहूं का यूज़ किया, बिस्किट बन गया। जैसे चिप्स बनाना है तो आलू का यूज़ किया और चिप्स हम बना लेते हैं। तो ये भी क्या है, ये भी Industry का ही पार्ट है। यानी कि जहाँ पे भी कोई ना कोई नया प्रोडक्ट बन रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, प्रोसेसिंग हो रहा है, वो Industry कहलाती है। तो Industry को हम फर्दर तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। Industry के डिफरेंट कैटेगरीज को डिस्कस करने से पहले हम ये एग्जांपल देखते हैं। सभी लोग बिस्किट्स खाते हैं, तो बिस्किट्स किससे बनता है? गेहूं से बनता है। और गेहूं कहाँ से आता है? फार्मिंग से, यानी कि किसान जो है वो खेतों में गेहूँ उगाते हैं और उसकी कटाई करके जो है फिर गेहूँ उगाते हैं। क्लियर, गेहूँ आपको मिलता है। तो किसान क्या है, फार्मिंग, खेतों में जो है गेहूँ बोते हैं, बीज बोते हैं, उसके बाद जो है उसकी सिंचाई होती है, रोपाई होती है, फिर उसके बाद जो है फिर उसका जो है काट पीट के फिर आपके पास गेहूं आता है। उस गेहूं का यूज़ करके जो डिफरेंट कंपनीज़ होती हैं, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ होती हैं, वो क्या करती हैं, बिस्किट्स बनाती हैं या फिर गेहूं का यूज़ करके कोई दूसरा प्रोडक्ट भी वो डेवलप करती हैं। तो यहाँ पे हमने एग्जांपल के तौर पे, अ, बिस्किट्स को लिया है। क्लियर। तो अब यहाँ पे देखिए दो स्टेप हो रहा है। पहला स्टेप क्या है कि जो किसान है, किसान ने बीज लिया, बीज को जो है ज़मीन में, अ, खेती किया, खेतों में जो है बीज को बोया और उसके बाद जो है उसे गेहूँ उगाया। तो ये एक हो गया काम, ठीक है। यहाँ पे प्रोडक्शन किस चीज़ का हुआ? गेहूं का प्रोडक्शन हुआ। किसने किया? किसानों ने किया। किसानों ने किस चीज़ का यूज़ किया? नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ करके किया, यानी कि अर्थ का, वाटर का, इसका यूज़ किया, सीड्स यूज़ किया, उसके बाद जो है गेहूँ आया। तो पहला प्रोडक्शन यहाँ पे हो गया। दूसरा क्या हुआ कि उस गेहूँ का यूज़ करके कुछ कंपनी आती है, वो कंपनी गेहूँ को जो है किसानों से परचेज करती है और उस गेहूँ को जो है कन्वर्ट करती हैं बिस्किट में, यानी कि प्रोसेस करके जो है बिस्किट प्रोड्यूस करती हैं। तो यहाँ पे दूसरी कंपनी होगी। तो पहला प्रोडक्शन क्या हो गया कि खेतों का यूज़ करके, नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ करके गेहूं को प्रोड्यूस करना, इसको हम कहते हैं primary industry. जो लोग नेचुरल रिसोर्सेज को प्रोड्यूस करते हैं या फिर नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसका यूज़ करके जो है कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको primary industry कहते हैं। फिर जो primary industry द्वारा जो रॉ मटेरियल बनाया गया, उस रॉ मटेरियल को यूज़ करके कोई फिनिश गुड्स प्रोड्यूस करना, उसको हम कहते हैं सेकेंडरी Industry. तो किसान जो गेहूँ उगाता है उसको primary industry हो गया, गेहूँ का यूज़ करके जो लोग डिफरेंट प्रोडक्ट बनाते हैं, बिस्किट बनाते हैं, वो सेकेंडरी Industry हो गया। वहीं पे कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, ऐसे Business Activities होती हैं जहां पर कोई चीज़ प्रोड्यूस नहीं की जा रही लेकिन आपको सर्विसेज मिलती हैं, जैसे एजुकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग, इंश्योरेंस। ये क्या है, ये आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं, ये आपको जो है सर्विसेज देती हैं। वहीं पे ये कस्टमर को देती हैं, साथ ही साथ primary industry और सेकेंडरी Industry को भी सपोर्ट करती हैं। अब जो किसान है उसको गेहूं काटना है, मशीन चाहिए, किसान है उसको जो है ट्रांसपोर्टेशन के लिए गाड़ी चाहिए, किसान है कि नुकसान ना हो जाए उसके लिए उसको बैंकिंग, पैसे की लेन देन के लिए बैंकिंग सर्विसेज चाहिए होती हैं, इंश्योरेंस करवाता है वो। इसी तरह से जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसको वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी चाहिए, तो वो टर्सरी सेक्टर से मिलता है। तो primary industry क्या हो गया, जो किसानों ने गेहूं उगाया। सेकेंडरी Industry क्या हो गया कि गेहूं से यूज़ करके जो है आपने कोई फिनिश गुड्स प्रोड्यूस किया। और टर्सरी Industry क्या हो गया, जहां पर आप जो है primary industry और सेकेंडरी Industry को सपोर्ट करने डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग, इंश्योरेंस, इनको हम टर्सरी सेक्टर या फिर टर्सरी Industry कहते हैं। Can be divided into three category, primary industry, secondary industry and tertiary industry. तो हम एक एक करके जो है तीनों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे primary Industry को। तो primary Industry क्या हो गई? वो Industry यानी कि वो Business Activities जहां पर माइनिंग की जा रही है, एक्सट्रैक्शन किया जा रहा है, यानी कि एक तरीके से आप इसको समझिए कि वो Industry जो कि रॉ मटेरियल प्रोड्यूस कर रही है, जो रॉ मटेरियल प्रोड्यूस कर रही है उसको हम primary Industry कहते हैं। Include all those activities which are concerned with the extraction and production of natural resources. जो नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करती है, उसको प्रोड्यूस कर रही है, उसको हम primary Industry में कहते हैं। और इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? एक्सट्रैक्टिंग Industry कहते हैं। जैसे फार्मिंग, माइनिंग, लंबरिंग, हंटिंग, ये सब क्या है? ये एक्सट्रैक्ट कर रही है, प्रोड्यूस करती हैं नेचुरल रिसोर्सेज को। अब फार्मिंग है तो फार्मिंग में देखें रॉ मटेरियल गेहूं, चावल, ये सब जो है क्या हुआ जा रहा है? प्रोड्यूस किया जा रहा है। माइनिंग में हम जो है आयरन ओर को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, कोल को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, गोल्ड जो है उसमें से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो ये सब क्या हो गए? ये primary Industry कहलाते हैं। ठीक है, गोल्ड एक्सट्रैक्ट किया, अब गोल्ड का यूज़ करके हम डिफरेंट डिफरेंट ज्वेलरी बना रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट फर्दर बना रहे हैं। तो primary Industry में क्या हो गया? ये एक्सट्रैक्टिंग और प्रोडक्शंस ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज से रिलेटेड होते हैं। वो सभी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो एक्सट्रैक्ट करती हैं, जो प्रोडक्शन कर रही हैं नेचुरल रिसोर्सेज का, वो primary Industry में आती हैं। साथ ही साथ reproduction and development of living organism, plant etcetera, ये भी primary Industry में आता है। अब सपोज करिए आप सीड डेवलप कर रहे हैं, आपने नर्सरी ओपन कर रखा है जहाँ पे छोटे-छोटे प्लांट आप जो है वहाँ पे डेवलप कर रहे हैं, उनको रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, कैटल ब्रीडिंग कर रहे हैं, आप पोल्ट्री फार्म खोल रखा है, फिश हैचरी आपने खोल रखा है, तो ये सब क्या है? ये भी primary Industry में आता है। और इसको हम क्या कहते हैं? जेनेटिक Industry कहते हैं। जहाँ पे आप क्या कर रहे हो, लिविंग ऑर्गेनिज्म को रिप्रोड्यूस या फिर डेवलप कर रहे हो, तो वो चीज़ जेनेटिक Industry में आता है। क्लियर? आप तो एक हो गया कि अर्थ, वाटर, एयर से जो है आपने कोई चीज़ एक्सट्रैक्ट की, प्रोड्यूस किया नेचुरल रिसोर्सेज को, तो वो चीज़, अ, अ, एक्सट्रैक्टिंग Industry में आ गई। वहीं पे जो दूसरी चीज़ है वो जेनेटिक Industry है, जहाँ पर आप जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे प्लांट हो गया, एनिमल हो गया, उनकी ब्रीडिंग, उनके रिप्रोडक्शन, उनको डेवलपमेंट पे आप जो है कर रहे हो, तो भी क्या है, वो जेनेटिक Industry आता है। क्लियर? तो Industry जो primary Industry है वो दो टाइप में आप डिवाइड कर सकते हैं, that is extracting Industry, जहां पर आप फार्मिंग, माइनिंग, लंबरिंग, हंटिंग ये सब कर रहे हैं, और दूसरा क्या है जेनेटिक Industry, जहां पर आप सीड डेवलप कर रहे हो, नर्सरी ओपन कर रहे हो, कैटल ब्रीडिंग कर रहे हो, पोल्ट्री फार्म आपने खोल रखा है, फिश हैचरी कर रखा है, तो ये सब भी क्या है, ये जेनेटिक Industry में आता है, यानी कि primary Industry में आता है। वहीं पे जो दूसरी Industry है that is secondary industry. Secondary industry क्या है? देखिए primary Industry में क्या हो गया कि आपको रॉ मटेरियल वहाँ पे प्रोड्यूस करके दे दिया जाता है। अब जो सेकेंडरी Industry है वो क्या करती है कि primary Industry में जो भी चीज़ें डेवलप हुई उसका यूज़ करके कोई नया प्रोडक्ट जो है डेवलप करती है, जिसको हम जो कस्टमर होते हैं वो फाइनल कंज्यूम करते हैं, या फिर उस प्रोडक्ट का फर्दर यूज़ करके कोई दूसरा प्रोडक्ट बनाया जाता है, तो उसको हम कहते हैं सेकेंडरी Industry. सेकेंडरी, primary में रॉ मटेरियल आया, रॉ मटेरियल का यूज़ करके जब आप कोई नया प्रोडक्ट बनाते हो तो उसको हम सेकेंडरी Industry कहते हैं ना, सेकेंड हैंड। क्लियर? तो वही चीज़ है सेकेंडरी Industry. तो concerned with using materials which have already been extracted at the primary sector. तो primary सेक्टर में, primary Industry में ऑलरेडी वो उस मटेरियल को आपने एक्सट्रैक्ट कर रखा है और उसको फर्दर यहाँ पे प्रोसेसिंग करते हो, उसको यूज़ करके फर्दर कोई नया प्रोडक्ट बनाते हो, तो उसको हम सेकेंडरी Industry कहते हैं। जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है ना, जैसे कि अब बिस्किट बनाने वाली कंपनी है, तो बिस्किट बनाने वाली कंपनी क्या होगी, वो सेकेंडरी Industry है। क्यों? क्योंकि उसने गेहूँ का यूज़ किया। गेहूँ क्या हो गया, primary Industry हो गया। गेहूँ भाई फार्मिंग में, फार्मिंग क्या है, primary Industry है। फार्मिंग करके आपने गेहूँ डेवलप किया, अब गेहूँ का यूज़ करके आटा बना सकते हो या फिर गेहूँ का यूज़ करके आप बिस्किट भी बना सकते हो। तो आपने क्या किया, गेहूँ का यूज़ करके बिस्किट बनाया, तो ये सेकेंडरी Industry हो गई। Secondary Industry process such materials to produce goods for final consumption और for further processing by other industrial unit. जैसे अब कार की मैन्युफैक्चरिंग में आप देखिए तो कार में क्या होता है कि हैंडल अलग कोई कंपनी बना रही है, ब्रेक्स अलग कंपनी बना रही है, टायर्स अलग कंपनी बना रही है। तो अब टायर में रबड़ का यूज़ करके टायर बनाया जाता है, तो जो टायर कंपनी है उसने क्या किया, रबड़ का यूज़ करके टायर डेवलप किया। अब जो कार बनाने वाली कंपनी है वो कार वाली क्या करती है, टायर बनाने वाली कंपनी से कार के पहिए को परचेज करती है, यानी कि जो पहिया है, व्हील है, उसको व्हील कंपनी से परचेज कर लिया और उसने फिर असेंबल करके पूरी एक कार जो है मैन्युफैक्चर कर दी। तो ये सेकेंडरी Industry कहलाती है। क्लियर? तो सेकेंडरी Industry में या तो प्रोडक्ट इसलिए बनाया जाएगा जिससे कि कस्टमर्स को सीधे कंज्यूम कर ले, जैसे बिस्किट, चिप्स, नमकीन हो गया, कोल्ड ड्रिंक हो गया, या फिर दूसरा तरीका क्या है कि वहाँ पे प्रोडक्ट बनाए जाते हैं जिससे उसका फर्दर यूज़ किया जा सके। जैसे कि आपने व्हील बनाया तो व्हील का फर्दर यूज़ कार में हम यूज़ करते हैं, तो that is secondary Industry. Secondary Industry. Clear? तो एग्जाम्पल के तौर पे हमने बता ही दिया कि mining of iron ore is primary Industry, but manufacturing of steel by way of further processing of raw iron is a secondary Industry. तो हमने जो है माइनिंग करके अर्थ से आयरन ओर निकाला, अब आयरन ओर को फर्दर प्रोसेसिंग करके हमने उसमें से स्टील का यूज़ किया, स्टील का फर्दर प्रोडक्ट बनाने में यूज़ कर रहे हैं, तो वो सेकेंडरी Industry हो गई। क्लियर? अब जो है सेकेंडरी Industry को जो है फर्दर दो कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हैं। पहला है मैन्युफैक्चरिंग Industry और दूसरा है कंस्ट्रक्शन Industry. तो सबसे पहले हम मैन्युफैक्चरिंग Industry देख लें। तो मैन्युफैक्चरिंग Industry नाम से क्लियर है कि ये क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। Are engaged in producing goods through processing of raw material. तो रॉ मटेरियल को प्रोसेस करके ये लोग प्रोडक्ट बनाने में जो है इन्वॉल्व होते हैं। They bring out diverse finished product That we consume और use for further manufacturing operations. तो ये मैन्युफैक्चरिंग Industry क्या होती है, वो ऐसे प्रोडक्ट बनाती हैं जिसका फाइनल कंजम्पशन किया जाता है या फिर उसका यूज़ करके फर्दर कोई दूसरा प्रोडक्ट बना लिया जाता है। तो that is manufacturing Industry, जैसा कि हमने एग्जाम्पल में पहले ही देखा। राइस मिल हो गया, पेपर फ्रॉम वुड, वुड से हम पेपर बना रहे हैं, शुगर फैक्ट्री हो गया, गन्ने का यूज़ करके चीनी बना रहे हैं। तो ये सब क्या है, ये मैन्युफैक्चरिंग Industry है। जो मैन्युफैक्चरिंग Industry है इनको आप फर्दर जो है फोर कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, analytical, synthetical, processing and assembling industry. तो एक एक करके इसको भी देखते हैं। तो एनालिटिकल Industry क्या हो गया, एनालिटिकल Industry यानी कि ये क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं और सेपरेट करते हैं different element from the same material. यानी कि कोई एक मटेरियल है उसमें से जो है डिफरेंट एलिमेंट को सेपरेट करके कोई नया प्रोडक्ट बनाते हैं। जैसे कि ऑयल रिफाइनरी, तो ऑयल में क्या है, जो हम जो, अ, क्रूड ऑयल होता है, क्रूड ऑयल को जो है एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसमें से पेट्रोल अलग निकाल लिया, केरोसिन अलग निकाल लिया, डीजल अलग निकाल लिया। तो ये क्या है, ये एनालिटिकल Industry कहलाती है। एक सब्सटेंस से डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं। वहीं पे दूसरा क्या है, सिंथेटिकल Industry. सिंथेटिकल में क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट को कंबाइन करके आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हो, तो that is synthetical Industry. जैसे कि सीमेंट हो गया, combine various ingredients into a new product like cement. इसी तरीके से तीसरा है प्रोसेसिंग Industry. प्रोसेसिंग Industry में क्या हो रहा है कि involve successive stages for manufacturing finished product like sugar and paper. तो शुगर हो गया या पेपर बनाने का काम हो गया, तो यहाँ पे हम डिफरेंट जो है प्रोसेसिंग, अ, या फिर इन, अ, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं यहाँ पे। क्लियर, गन्ने को प्रोसेस किया, चीनी निकला, वुड को प्रोसेस किया, पेपर आया, तो that is processing Industry. इसी तरीके से चौथा है असेंबलिंग Industry. असेंबलिंग यानी कि नाम से क्लियर है कि असेंबल कर रहे हो आप, डिफरेंट डिफरेंट जो प्रोडक्ट हैं अलग-अलग जगह पे, उनको यूज़ करके जो है आप एक नया प्रोडक्ट बना रहे हो। जैसे कि आपने देखा होगा टेलीविज़न में, तो टेलीविज़न में चिप्स लग रहे हैं, अ, उसमें मॉनिटर लग रहा है। कार का देख लीजिए, कार में हैंडल अलग है, ब्रेक्स अलग हैं, टायर्स अलग हैं, बॉडी अलग है, उसका इंजन अलग है। कंप्यूटर में देख लीजिए तो सीपीयू कोई और बना रही है, प्रोसेसर कोई और बना रही है, कीबोर्ड कोई और बना रहा है, मॉनिटर कोई और बना रहा है, ठीक है, विंडो कोई और कंपनी बना रही है। तो वो क्या करे, सबको असेंबल करके एक प्रोडक्ट कंप्लीट आपको प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, तो असेंबलिंग Industry यानी assembles different component part to make a new product like television, car और कंप्यूटर। तो ये क्या है, ये चारों ही मैन्युफैक्चरिंग Industry में आ जाते हैं। क्लियर। वहीं पे जो, अ, सेकेंडरी Industry का दूसरा टाइप है that is कंस्ट्रक्शन Industries. तो नाम से क्लियर है कि कंस्ट्रक्शन ये क्या करती हैं, building, dam, bridge, road, tunnel, canal, ये सब जो है बना रही हैं। इंजीनियरिंग और आर्किटेक्चर स्किल्स यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं, तो इसको भी हम क्या कहते हैं, कंस्ट्रक्शन Industry कहते हैं। और ये सेकेंडरी Industry में आता है। एक तरीके से आप देखा जाए तो यहाँ पे भी मैन्युफैक्चरिंग ही कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, कंस्ट्रक्ट कर रहे हो, कोई चीज़ बना रहे हो, ठीक है, बिल्डिंग, डैम्स, ब्रिज, ये सब हो गया। वहीं पे जो नेक्स्ट टाइप ऑफ Industry है that is tertiary industries. अब देखिए primary industry, secondary industry, ये तो प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रही हैं, उसको मैन्युफैक्चर कर रही हैं, ठीक है, प्रोसेसिंग कर रही हैं, लेकिन अब इन सबको जो है प्रोडक्ट प्रोडक्शन करने के लिए, कोई प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने के लिए, प्रोसेसिंग करने के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ सर्विसेज की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे, आ, आपको कम्युनिकेशन करने के लिए डिफरेंट नेटवर्क के यूज़ चाहिए आपको, ठीक है, आपको ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी चाहिए होती है, आपको वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी चाहिए होती है, यानी कि जहाँ पे आप प्रोडक्ट को स्टोर करके रखेंगे। आपने प्रोडक्ट तो बना लिया लेकिन उसको कहीं ना कहीं स्टोर करके रखोगे, कस्टमर तक पहुँचाओगे कैसे, उसके लिए आपको जो है ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी चाहिए, उस प्रोडक्ट को पैक करने के लिए पैकेजिंग की फैसिलिटी चाहिए, एडवर्टाइजमेंट कस्टमर को बताने के लिए एडवर्टाइजमेंट करना होता है तो वो फैसिलिटी चाहिए। तो ये सारे जो फैसिलिटीज़ हैं जो transportation, banking, insurance, warehousing, packaging, advertising, ये सब क्या हैं, ये सर्विसेज कहलाती हैं और इन्हीं को हम क्या कहते हैं, टर्सरी Industry कहते हैं। यानी कि ऐसी Industry जहां पर कोई प्रोडक्ट बनाया तो नहीं जा रहा है, लेकिन हाँ वहां पे आपको जो है प्रोडक्ट जो आप बनाते हो उसको डिलीवर करने के लिए आपको different type of services provide किए जाते हैं। तो यहाँ पे कंपनी को भी सर्विसेज प्रोवाइड किए जाते हैं और साथ ही डायरेक्टली कस्टमर को भी। अब कस्टमर जैसे एजुकेशन हो गया, हेल्थ सर्विसेज हो गए, कम्युनिकेशन हो गया, प्रोफेशनल्स जैसे लॉयर हो गए, सीए हो गए, ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करने थी। ये सब किस में आते हैं, टर्सरी Industry में आते हैं। तो tertiary industry concerned with providing support services to primary and secondary industries as well as activities relating to trade. तो ट्रेड से रिलेटेड हो गया, चाहे वो primary industry हो गई चाहे सेकेंडरी Industry हो गई, इन सबको जो डिफरेंट टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, चाहे वो एजुकेशन से हो, हेल्थ से हो, कम्युनिकेशन से हो, ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड हो, पैकेजिंग एडवर्टाइजिंग से हो, तो ये सब टर्सरी Industry में आते हैं। तो ये क्या करते हैं, प्रोवाइड सर्विसेज फैसिलिटीज़, तो प्रोवाइड सर्विस फैसिलिटीज तो include education, health, service, communication, professionals, transport, banking, insurance, warehousing, packaging, advertising and different type of services जो कि primary, सेकेंडरी या फिर डायरेक्टली कस्टमर को प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आप जैसे कम्युनिकेशन यूज़ करते हो, आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो, नेटवर्क यूज़ कर रहे हो, तो ये सब क्या है, ये सर्विसेज हैं जो कि आप डायरेक्टली यूज़ कर रहे हो। बैंकिंग सर्विसेज आप यूज़ कर सकते हो, मतलब कि जो कंपनीज है वो तो यूज़ ही कर रही हैं, आप भी बैंकिंग सर्विसेज यूज़ करते हो, तो ये सर्विस इंडस्ट्रीज आती है। तो सर्विस Industry यानी कि टर्सरी Industry हम उसको कहते हैं। क्लियर? तो अगर हम ओवरऑल समराइज़ करें Industry को, तो Industry को हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया, पहला primary industry, दूसरा सेकेंडरी Industry और तीसरा that is tertiary industry. Primary industry वो Industry जो कि एक्सट्रैक्शन से रिलेटेड होती हैं, प्रोडक्शंस ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज से इन्वॉल्व होती हैं या फिर जेनेटिक, जेनेटिक, अ, प्रोडक्शन करती हैं यहाँ पे। क्लियर? तो primary जो है वो primary industry दो टाइप में डिवाइड की जा सकती है, एक्सट्रैक्टिव एंड जेनेटिक। वहीं पे जो दूसरा है सेकेंडरी Industry. सेकेंडरी Industry क्या होती है, ये जो primary industry द्वारा जो रॉ मटेरियल प्रोड्यूस किए जाते हैं उन रॉ मटेरियल का यूज़ करके जो है वो कोई फिनिश गुड्स प्रोड्यूस करती है या फिर कोई ऐसा गुड्स प्रोड्यूस करती है जिसका फर्दर जो है प्रोडक्शन में यूज़ किया जाता है, तो उसको हम सेकेंडरी Industry कहते हैं। तो सेकेंडरी Industry दो टाइप में डिवाइड की जा सकती है, that is manufacturing and construction. Clear?
कंस्ट्रक्शन जहाँ पे बिल्डिंग, डैम, रिवर, ये सारी चीज़ें आप जो है कंस्ट्रक्ट कर रहे हो, ठीक है। और मैन्युफैक्चरिंग क्या हो गया, मैन्युफैक्चरिंग जहाँ पे प्रोडक्ट को प्रोड्यूस किया जा रहा है, जैसे रॉ मटेरियल को यूज़ करके प्रोडक्ट बनाया जाता है, फिनिश गुड्स बनाया जा रहा है। और ये जो मैन्युफैक्चरिंग है इसको हम चार टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। एनालिटिकल, एनालिटिकल जहाँ पे आप क्या करते हो कि एक एलिमेंट से, सेम एलिमेंट से आप डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट बनाते हो, जैसे कि हमने बताया था कि क्रूड ऑयल से पेट्रोल, डीजल और केरोसिन आप डेवलप कर रहे हो। दूसरा है सिंथेटिकल। सिंथेटिकल में क्या होता है कि डिफरेंट इंग्रेडिएंट को मिलाकर आप कोई नया प्रोडक्ट बना रहे हो, जैसे कि सीमेंट में होता है। तीसरा है प्रोसेसिंग, जहां पर कोई गुड्स को प्रोसेस करके आप जो है उसको कोई दूसरा प्रोडक्ट फॉर्म में डेवलप कर रहे हो, जैसे, जैसे शुगर केन का यूज़ करके आपने जो है, अ, शुगर बनाया, चीनी बनाया, गन्ने का यूज़ करके चीनी बनाया, वुड का यूज़ करके आपने पेपर बनाया, तो ये प्रोसेसिंग हो गया। राइस मिल में राइस को, धान को प्रोसेस करके जो है आप राइस प्रोड्यूस कर रहे हो, तो that is processing. और वहीं पे चौथा है that is assembling. Assembling में क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट पार्ट को जो है आप असेंबल करते हो, इकट्ठा करते हो और कोई नया प्रोडक्ट बनाते हो। जैसे कार, तो कार को बनाने के लिए हैंडल चाहिए, आपने हैंडल बनाने वाली कंपनी से हैंडल ले लिया। कार को बनाने के लिए टायर चाहिए तो टायर बनाने वाली कंपनी से आपने टायर ले लिया, ठीक है, इंजन से इंजन ले लिया। तो इस तरीके से सबको असेंबल करके आपने प्रोडक्ट बना दिया कार। या फिर आप डेस्कटॉप या लैपटॉप यूज़ करते हैं तो डेस्कटॉप लैपटॉप में क्या होता है कि प्रोसेसर किसी दूसरे से लिया, चिप्स किसी दूसरे से लिया, मॉनिटर किसी दूसरे से लिया और आपने कंप्यूटर बना के, विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट बना रही है, आपने कंप्यूटर बना के दे दिया। डेल हो गया या फिर एच पी हो गया, तो ये सब क्या है, ये असेंबल करके जो है आपको प्रोडक्ट, न्यू प्रोडक्ट बनाती हैं और आपको जो है सेल करती हैं। तो that is secondary industry. और टर्सरी Industry ऐसे Industry, ऐसे एक्टिविटीज़ जो कि सर्विस प्रोवाइड में, सर्विसेज में इन्वॉल्व होती हैं, उनको हम टर्सरी Industry कहते हैं। चाहे वो बैंकिंग हो, ट्रांसपोर्टेशन हो, पैकेजिंग हो, एडवर्टाइजिंग हो, एजुकेशन है, हेल्थ है, ये सब क्या है, ये सर्विसेज में आती हैं और इनको हम कहते हैं टर्सरी Industry. तो इस वीडियो में इतना ही। जो नेक्स्ट पार्ट है इसका Commerce, Commerce को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Wish you all the best, keep watching.